दोस्तों, अमेरिका ने एक नई नेशनल सिक्योरिटी जो स्ट्रैटेजी है वो रिलीज़ की है। अगर आप उसके सिर्फ स्टैटिस्टिक्स ही देख लें कि वो कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं Pakistan को और भारत को। इस पूरी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी जो कि नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी 2022 है, Pakistan का एक दफ़ा भी कहीं जिक्र नहीं हुआ। इंडिया का आठ दफ़ा जिक्र आया है।
अमेरिका की नई नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी को शाये किया, उसको जारी। भारत का बड़े अच्छे अल्फाज में जिक्र हुआ कि भारत दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है और हम भारत के साथ मिलकर जो है आगे चलेंगे।
इंडिया को उन्होंने कहा है कि इंडिया जो है हमारा वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी भी है और मेजर डिफेंस पार्टनर भी है।
तो क्या ये कोई इमरजेंसी लगने के चांसेस हैं? हम किस तरफ को जा रहे हैं?
जिक्र नहीं है तो साउथ एशिया का नहीं है और Pakistan का नहीं है, मिडल ईस्ट का भी जिक्र है।
हमेशा मुल्कों के ताल्लुकात उनके इंटरेस्ट के साथ मुंसलिक।
तो दोस्तों, आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, अमेरिका की न्यू डिफेंस स्ट्रेटजी पर पाकिस्तानियों का रिएक्शन है, जिसमें Pakistan का ये कहना है कि अमेरिका ने एक भी बार Pakistan का जिक्र नहीं किया और कई बार भारत का जिक्र किया। पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं। मुझे लगता है कि अमेरिका का दोगलापन Pakistan ने यहाँ पर डिस्कस किया नहीं, अमेरिका का दोगलापन किस तरीके से, वीडियो के लास्ट में मैं बताता हूँ। पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा अगर आपको ये वीडियो पसंद।
जो स्ट्रैटेजी है वो रिलीज़ की है जो कि अक्टूबर 22 अभी हुई है। और अगर आप इस नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी को पढ़ें तो उसमें बड़ी रिवीलिंग किस्म की चीज़ें हैं। अगर आप उसके सिर्फ स्टैटिस्टिक्स ही देख लें कि वो कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं Pakistan को और भारत को। इस पूरी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी जो कि नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी 2022 है, Pakistan का एक दफ़ा भी कहीं जिक्र नहीं हुआ। सो uh, इसका मतलब यह है कि Pakistan जो है वो वाशिंगटन की जो नेशनल सिक्योरिटी आउटलुक है, it doesn't stand anywhere. Pakistan Pentagon and GHQ have an excellent relationship, लेकिन वो जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी है उसमें वो कहीं जिक्र नहीं है। इंडिया का आठ दफ़ा जिक्र आया है, अफगानिस्तान का चार दफ़ा जिक्र आया है, Pakistan का एक भी जिक्र नहीं है। और इंडिया को उन्होंने कहा है कि इंडिया जो है हमारा वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी भी है और मेजर डिफेंस पार्टनर भी है। और वो जी कि अमेरिका और भारत जो है वो मल्टीलैटरली एंड बायलैटरली काम करेंगे for the free for the vision of Indo Pacific के हवाले से। This is what they have been talking and and saying it. So different ममालिक की उन्होंने डिफरेंट कैटेगराइजेशन की है। मैं इस पर बात करता हूँ, जैसे कि उन्होंने जापान का पांच दफ़ा जिक्र किया, कोरिया का।
इस तरह ऑकस का चार दफ़ा, आसियान का तीन दफ़ा, New Zealand, Philippine, Thailand, Indonesia, Pacific Island का एक दफ़ा ज़िक्र किया, लेकिन Pakistan का नहीं ज़िक्र किया। It means India जो अमेरिका है वो Pakistan को अपनी जो फ्यूचर नेशनल सिक्योरिटी जो अपरेटस है उसमें वो कहीं पे नहीं देखते, और इस चीज़ की हमें समझ नहीं अभी तक आ रही, क्योंकि मैं बड़ी देर से इस चीज़ पे जोर दे रहा हूँ, बात कर रहा हूँ कि Pakistan को अपने जो नेशनल आउटलुक है वो इंडो पैसिफिक, एशिया पैसिफिक की तरफ मोड़ना है। हमें उस आउटलुक को लेके जाना है कि भाई वहाँ पे जो ममालिक है उनके साथ आप कोलैबोरेशन करें। अगर Pakistan कॉन्टिन्यूसली एक ही चीज़ करता रहेगा कि जी क्योंकि ये जो इंडो पैसिफिक अलायंस है, क्वाड है, ये चाइना सेंट्रिक है, हम इसका हिस्सा नहीं बन सकते, it is not going to serve Pakistan. और ये Pakistan की ये जो सो कॉल्ड है ना कि हम न्यूट्रलिटी शो करते हैं, हमें इसका कख फायदा, आने का फायदा नहीं मिलना है इस चीज़ का। एनी हो, अब ये चीज़ें जो हैं कि जो जो बाइडन साहब हैं उन्होंने ये कह दिया है कि जी ये एक डिसिसिव डेकेड है। वो अलहदा बात है कि हम इंडिया के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं करा कर सकते, हमारे ईरान के साथ अपने ताल्लुकात ठीक नहीं है, हमारे अफगानिस्तान के ताल्लुकात ठीक नहीं है, लेकिन हम इंडिया, हम चाइना और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं उसमें काफ़ी रोल हम प्ले कर सकते हैं। This is what Pakistan has been, this is what Pakistan is saying. अब ये जो ज़ाहिर बात है कि ये सारी की सारी जो डेवलपमेंट है ऑब्वियसली इसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, ठीक है जनाब, कि Pakistan जो है उसने आ, उसको वो it doesn't stand anywhere. इस सारी की सारी डॉक्ट्रिन के अंदर Pakistan कहीं पे भी नहीं खड़ा हुआ। और हम सारी बात है यहाँ पे बड़ा शोर मचाते हैं कि भाई देखो Pakistan जो है वो that is the heart of the international system, हम Pakistan को इंटरनेशनल सिस्टम के जो है ना सेंटर में समझते हैं, लेकिन दुनिया समझती है कि नहीं, इंटरनेशनल सिस्टम के हम सेंटर में नहीं है, हम अपना, हमारा अपना भी सेंटर हिला हुआ है। और वो हमारा सेंटर इसलिए हिला हुआ है, the reason behind is कि हम ये समझते हैं कि हमारे इंटरनल इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं।
अमरीकी सदर बाइडन ने गुज़श्ता रोज़ 12 अक्टूबर को अमेरिका की नई नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी को शाये किया, उसको जारी किया और ये 48 सफ़ों का डॉक्यूमेंट है। एक तो यूरोप यूरोप का और फिर दूसरा एशिया पैसिफिक, इंडो पैसिफिक जो इस डॉक्यूमेंट के मुताबिक। अब इंडो पैसिफिक की जब बात होती है तो उसमें ऑब्वियसली जो जो क्वाड है उसका भी ज़िक्र बार बार हुआ, जो कि जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और यूएस का एक अलायंस है। और उसके बाद फिर आसियान का भी ज़िक्र हुआ कि हमने किस तरह आसियान कंट्रीज़ के साथ मिलकर जो चाइना का थ्रेट है उसको किस तरह हमने काउंटर करना है। फिर भारत का बड़े अच्छे अल्फाज में ज़िक्र हुआ कि भारत दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है और हम भारत के साथ मिलकर जो है आगे चलेंगे और एशिया पैसिफिक में, इंडो पैसिफिक में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको हम काउंटर करेंगे। फिर I T U T जो इंडिया, इसराइल, I to और you to, America और यू ए ई, उसका भी जिक्र है जो पिछले साल, शायद इस साल उसकी पहली मीटिंग हुई थी, समिट मीटिंग। तो ये और फिर नेटो, यूरोप में जो है वो नेटो का है, नेटो के थ्रू रशिया वगैरह के जो चैलेंजेस हैं उनको किया जाएगा। और इंडो पैसिफिक में क्वाड है, आसियान है, ऑकस है जो कि ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस का एक अलायंस है, उसके तहत। और फिर एशिया दूसरे इकनॉमिक जो जो है कोऑपरेटिव फ्रेमवर्क्स उनको भी एक्टिवेट किया जाएगा। तो ये इसमें इस डॉक्यूमेंट में जो दूसरे रीजन्स हैं जिनका जिक्र है उसमें अफ्रीका शामिल है। ऑब्वियसली अफ्रीका में किस तरह जो है अमेरिका अपना असर रसूख बढ़ाएगा और वहाँ पे जो डेवलपमेंट का काम है उसको भी तेज़ करेगा। साथ साथ इसमें वेस्टर्न हेमिस्फीयर का भी जिक्र है।
ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से Pakistan media का रिएक्शन था अमेरिका की न्यू डिफेंस स्ट्रेटजी को लेकर। हालांकि ये बात सच है कि भारत और अमेरिका एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, बट आज की जो डिफेंस स्ट्रेटजी थी उसमें एक भारत के खिलाफ एक पॉइंट गया है। अमेरिका ने Pakistan को पैसे दिए हैं किस लिए? जो एफ सिक्सटीन फाइटर जेट अमेरिका ने Pakistan को गिफ्ट दिए थे आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के लिए, उसको अपडेट, उसका मेंटेनेंस और उसके बहुत सारे मतलब जो भी पार्ट्स वगैरह हैं, क्योंकि ऑब्वियसली पुराने हैं, हो चुके हैं, उसको अपडेट करना पड़ेगा, उसका मेंटेनेंस का खर्चा, उसके लिए अमेरिका ने पैसे दिए Pakistan को। आप समझ रहे हो, ये बात क्लियर हो चुकी है। अभी भारत Pakistan का जो एक क्लैश हुआ था अभिनंदन, जिसमें हमारे अभिनंदन ने Pakistan के एक एफ सिक्सटीन को गिराया था और वहाँ पर जाकर उनका प्लेन क्रैश हो गया था, फिर वो वहीं Pakistan में गिरे, वापस आ गए भारत में। उसमें Pakistan ने एफ सिक्सटीन भारत के खिलाफ यूज़ किए थे और ये स्टेटमेंट भारतीय आर्मी का है। हमें भारतीय आर्मी के स्टेटमेंट पर ज़्यादा विश्वास होगा कि Pakistan के स्टेटमेंट पर ज़्यादा विश्वास होगा? Pakistan ने वो विमान भारत के खिलाफ यूज़ किए थे। इससे ये सिद्ध होता है कि वो डबल गेम खेल रहा है किसके साथ, कि हम ये वो फलाना ठिकाना, और भारत ने प्रूफ भी दिए थे एफ सिक्सटीन विमान जो गिरा था उसके हमने प्रूफ भी दे चुके हैं। तो वो हमारे खिलाफ यूज़ कर रहे हैं, अमेरिका से पैसा ले रहे हैं कि तालिबान, अलकायदा और जो भी आतंकवादी संगठन है। अरे यार, अगर वो Pakistan सीरियस होकर अगर वो Pakistan तालिबान और इनके खिलाफ यूज़ करने लगेंगे ना, तो फिर उनको एफ सिक्सटीन विमान लाहौर, एबटाबाद, पेशावर, जहाँ से लादेन वगैरह पकड़ते हैं, वहाँ पे बम फेंकने पड़ जाएंगे। आप समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? सब आतंकवादियों का तो गढ़ ये Pakistan है, और ये खुद कैसे मतलब एफ सिक्सटीन के खिलाफ यूज़ कर सकता है? ये बोल रहे हैं कि ऐसा वैसा, मतलब आप समझ रहे हो यार, अमेरिका का भी कोई सीन समझ में नहीं आ रहा है। अमेरिका एक तो भारत के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनर है चीन के खिलाफ, और यहाँ इंडो इसे मतलब इंडो स्पेसिफिक रीजन में और हिंद महासागर में और मतलब आप समझ रहे हो साउथ चाइना सी, यहाँ वहाँ पूरी स्ट्रेटजी बन रही है और साथ ही साथ Pakistan को अपडेट करने के लिए अब सिक्सटीन पैसे दिए जा रहे हैं। आपका क्या कहना है इस टॉपिक के बारे में? प्लीज़ कमेंट में अपनी राय दीजिए।